नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल, आपका बहुत बहुत स्वागत है Namo Technician फिटर मास्टर के एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Types Of Belts के बारे में। Belt drive में बहुत प्रकार के बेल्ट्स का यूज किया जाता है। आज हम लोग एक एक करके जितने भी टाइप्स के बेल्ट्स यूज किए जाते हैं उसको जानने वाले हैं, और साथ में जितने भी इस टॉपिक से क्वेश्चन बनते हैं, यानी Types Of Belt से जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उसको भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग belt drive को समझ लेते हैं, जिससे आपको Types Of Belt को समझने में आसानी होगी। तो चलिए सबसे पहले belt drive किस तरह से काम करता है उसको समझ लेते हैं। सपोज ये हमारा एक शाफ्ट है, ये हमारा, ये हमारा ड्राइवर शाफ्ट है, ये हमारा ड्रिवन शाफ्ट है, यानी इस ड्राइवर से इस ड्रिवन में हमें पावर को ट्रांसमिट करना है। तो शाफ्ट के ऊपर हम लोग क्या करते हैं, शाफ्ट के ऊपर हम लोग पुली का यूज करते हैं, और शाफ्ट और पुली को फास्टेन करने के लिए हम लोग इसमें की का यूज करते हैं और ग्रूव स्क्रू का यूज करते हैं। तो यहाँ पर भी हम लोग पुली का प्रयोग करेंगे, और पुली के ऊपर से हम लोग क्या करते हैं, बेल्ट को चढ़ाते हैं। पुली के ऊपर हम लोग बेल्ट को चढ़ाते हैं, जिससे हमारा क्या होता है, पावर का ट्रांसमिशन पूरा होता है। अब हम लोग Types Of Belts के बारे में जानेंगे, तो एक एक करके जितने भी प्रकार के बेल्ट्स हैं उसको जानेंगे। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे फ्लैट बे-, Flat Belt के बारे में। तो दोस्तों Flat Belt क्या होता है, देखिए इसका जो क्रॉस सेक्शन होता है, अगर आगे से आप देखेंगे तो ये क्या होता है, ये रेक्टेंगुलर, ये रेक्टेंगुलर होता है। Flat Belt का यूज कहाँ पे किया जाता है, Flat Belt का यूज वहाँ पे किया जाता है जहाँ पर सेंटर डिस्टेंस 8 मीटर से कम होता है। 8 मीटर से सेंटर डिस्टेंस जहाँ कम होता है, सेंटर डिस्टेंस यानी दो पुली के सेंटर से सेंटर के बीच का डिस्टेंस, दो पुली के सेंटर के बीच का डिस्टेंस, ये हमारा क्या होगा, सेंटर डिस्टेंस। तो पुली के बीच का जो डिस्टेंस होगा वो अगर 8 मीटर से कम होगा तो वहाँ पर Flat Belt का यूज हम लोग करते हैं। नेक्स्ट क्या है, लाइट टॉर्क ट्रांसमिशन के लिए, कम पावर को ट्रांसमिट करने के लिए हम लोग Flat Belt का यूज करते हैं। और जहाँ पे हमें ज़्यादा पावर को ट्रांसमिट करना हो तो वहाँ पर हम लोग V belt का प्रयोग करते हैं। जहाँ पर हमें ज़्यादा पावर का ट्रांसमिशन करना हो, वहाँ पर हम लोग V belt का प्रयोग करते हैं। इसका इंक्लूडेड एंगल देखिए ये वी शेप का है इसलिए इसको V belt कहा जाता है। और इसका जो इंक्लूडेड एंगल होता है वो 30 से 45 डिग्री होता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। 30 से 45 डिग्री इसका इंक्लूडेड एंगल होता है। और जब हम लोग इसको पुली में चढ़ाते हैं, ठीक है, सपोज ये हमारा इस तरह से पुली होता है, ठीक है, ये हमारा मान लीजिए ये हमारा पुली है, ठीक है, ये हमारा पुली है। तो यहाँ पर जब हम लोग प्ले जो V belt को जब हम लोग रखेंगे तो V belt पुली के साथ कहाँ पर टच करता है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो V belt का जो साइड है, V belt का जो साइड है ये पुली के साथ कांटेक्ट में रहता है। क्लियर। V belt के टाइप्स के बारे में जानते हैं। V belt को A B C D E, A B C D और ई अल्फ़ाबेट से इसके जो टाइप्स है उसको बांटा गया है। तो टाइप्स में अंतर क्या है? टाइप्स में इसका अंतर है जो चौड़ाई है, यहाँ पर, यहाँ से यहाँ का जो चौड़ाई है और ये थिकनेस, ठीक है, थिकनेस और चौड़ाई ये अलग-अलग है जितने भी टाइप्स के V belt है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे Ribbed बेल्ट के बारे में, ठीक है। तो V belt का, V belt का भी यूज वहाँ पे किया जाता है जहाँ पर सेंटर डिस्टेंस कम होता है। Ribbed बेल्ट का यूज देखिए, Ribbed बेल्ट का जो क्रॉस सेक्शन है वो इस तरह से है, नीचे इस तरह से रिब बना होता है। और जो पुली होता है यहाँ पर, जहाँ जिस पुली के ऊपर हम लोग Ribbed बेल्ट का यूज करते हैं उस पुली में भी इस तरह का बना होता है। इस तरह का बना होने का रीजन यही है कि स्लिपिंग कम हो। स्लिपिंग, स्लिप को कम करने के लिए इस तरह से रिब बनाया जाता है। नेक्स्ट टाइप क्या है देखिए, नेक्स्ट है टूथ और टाइमिंग बेल्ट। इसको Toothed बेल्ट भी कहा जाता है और टाइमिंग बेल्ट भी कहा जाता है। तो दोस्तों आप लोगों ने गियर देखा होगा, गियर में जिस प्रकार से टीथ कटा होता है उसी प्रकार से बेल्ट के नीचे साइड में भी टीथ कटा होता है। जैसे गियर में होता है सेम टू सेम उसी तरह का इसमें टीथ कटा होता है। और जो पुली होता है जिसके ऊपर हम लोग बेल्ट को चढ़ाते हैं उस पुली में भी गियर जैसा ही टीथ कटा होता है। तो इसका भी पर्पज क्या है, इसका भी पर्पज है स्लिप को कम करना, यानी पॉजिटिव ड्राइव मिले। स्लिपिंग कम होगा तो पॉजिटिव ड्राइव मिलेगा, हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा पावर को ट्रांसमिट कर सकते हैं। क्लियर? यह है हमारा Toothed बैल्ट। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे link belt के बारे में। तो link belt यानी जो हमारा लेदर का छोटा छोटा टुकड़ा होता है उसको लिंक करके बनाया जाता है, उसको फास्टन करके ज्वाइंट करके बनाया जाता है। ये यहाँ पर आप देखेंगे छोटा छोटा लेथ का सॉरी लेदर का टुकड़ा है, इसको ज्वाइंट करके बेल्ट बनाया जाता है। तो ये होता हमारा link belt. नेक्स्ट क्या है, Circular belt. तो Circular belt में हम लोग बात करेंगे रोप का। दोस्तों रोप का यूज कहाँ पे किया जाता है, रोप ड्राइव का यूज कहाँ पे किया जाता है? तो जहाँ पर जहाँ पर सेंटर डिस्टेंस काफ़ी कम काफ़ी ज़्यादा होता है, जहाँ पर सेंटर डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा होता है वहाँ पर हम लोग रोप ड्राइव का यूज करते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा Types Of Belts के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।